नमस्कार, स्वागत है आपका बेहद ही विशेष कार्यक्रम Kal Chakra में और मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। तो दर्शकों, Kal Chakra में हम लोग बात करेंगे आपके राशिफल के बारे में, जानेंगे कि आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से, जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। जी हाँ, तो सबसे पहले स्वागत कर लेते हैं आचार्य जी का। राधे राधे आचार्य।
राधे राधे। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। आप सभी को राधे राधे।
जी, सबसे पहले दर्शकों जान लेंगे आज की तिथि और नक्षत्र के बारे में। आचार्य जी।
जी, आज दिनांक है 13 नवंबर सन 2022, दिन है रविवार का, तिथि है पंचमी, जो कि दस बजकर बत्तीस मिनट रात्रिकाल तक रहने वाली है और आर्द्र नक्षत्र है जो नौ बजकर अठारह मिनट प्रातः काल तक रहने वाला है।
चलिए दर्शकों, अब जान लेंगे आज के राशिफल के बारे में। आचार्य जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष, वृषभ और मिथुन के बारे में।
जी, मेष राशि के जातकों को बता दूं, कहीं ना कहीं आज के दिन उनकी सामाजिक परिस्थितियां तो बेहतर रहने वाली हैं, लेकिन चिंता उन्हें द्रव्य को लेकर है। आर्थिक तौर पर कहीं ना कहीं उनकी चिंताएं आज के दिन बढ़ सकती हैं और इसी के कारण उनके मन में डर की स्थिति का भी निर्माण हो सकता है। लेकिन ये अगर वह अपनी आर्थिक समस्याओं पर नियंत्रण नहीं रखते हैं तो। अब बात कर ली जाए अगर अगली राशि वृष राशि के जातकों के बारे में, तो वृष राशि के जो जातक हैं आज के दिन पद सुख सम्मान उन्हें प्राप्त हो जाएगा, लेकिन धन उनके लिए भी चिंता का कारण बनने वाला है। कहीं ना कहीं आर्थिक समस्याएं आज के दिन बढ़ने वाली हैं लोगों के लिए। कई लोगों को लाभ भी होगा, लेकिन कई राशियों को, ज्यादातर राशियों को मैं बता दूं आज के दिन धन से जुड़े हुए समस्या रहने वाली है। अगर मैं कुल मिलाकर देखूं तो कहीं ना कहीं आज के दिन मुझे शेयर मार्केट नीचे जाता हुआ दिखता है। तो ये समस्या आज के दिन वृष राशि के जातकों के सामने भी खड़ी होने वाली है। बात कर ली जाए अगर मिथुन राशि के जातकों के लिए, तो कहीं ना कहीं आज के दिन उनके लिए भी धन का कष्ट बड़ा विषय बनने वाला है। भले ही आज के दिन उनका भाग्य उनका साथ देगा, लेकिन धन से जुड़ी हुई समस्या का सामना वो भी नहीं कर पाएंगे।
जी,
और इसी के कारण जहां वह कार्य करते हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं धन को लेकर आज के दिन उनके ऑफिस या उनके कार्य क्षेत्र में उनका विवाद होना संभव दिखता है।
कैसी समस्या आ सकती है आचार्य जी?
धन से जुड़ी हुई समस्या, जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूं, धन से जैसे व्यापार कर रहे हैं, व्यापार में उनके धन की आज के दिन की आवक कम हुई, या फिर जहां जॉब कर रहे हैं वहां पर इंक्रीमेंट को लेकर समस्या हो गई, तो इस तरीके की चीजें कहीं ना कहीं आज के दिन मिथुन राशि के जातकों को परेशान करने वाली।
अच्छा, समस्या होगी, परेशान कर सकती, ठीक है, आगे बढ़ते हैं और जान लेंगे कर्क, सिंह और कन्या के बारे में।
जी, बात कर ली जाए अगर कर्क राशि के जातकों के लिए, तो कहीं ना कहीं कर्क राशि के जातक जो है वो आज के दिन अनेक तरह की खुशियां मिलने वाली हैं उनको, और उन्हीं खुशियों के कारण उनके आसपास के लोग, मैं कहूं कहीं ना कहीं उनका परिवार भी उनसे खुश होने वाला है और इसी कारण से आज का दिन उनका अच्छा व्यतीत होने वाला है। लेकिन एक चीज पर उन्हें भी नियंत्रण रखना होगा, अकारण खर्च पर। पैसे का खर्च करिए, पैसा होता ही इसलिए है ताकि उसका खर्च किया जा सके और अपना और अपने परिवार की जरूरतों का ध्यान रखा जा सके, लेकिन अकारण धन का व्यय नहीं करना चाहिए। अब बात कर लूं अगर मैं अगली राशि सिंह के बारे में।
सिंह के बारे में।
जी बिल्कुल, सिंह राशि के जातकों को मैं बता दूं, कहीं ना कहीं आज के दिन अगर आप कोई सफर कर रहे हैं, कोई यात्रा कर रहे हैं, तो वह आपके लिए हिंदी के सफर से अंग्रेजी के सफर में परिवर्तित हो सकती है। अर्थात समस्याएं आ सकती हैं, आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है।
थोड़ा सा और बताइए, मतलब हिंदी के सफ़र से अंग्रेजी के सफ़र तक हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि इसका पूरा मतलब क्या रहेगा।
देखिए, जैसे हिंदी का सफर है तो हम सफर करते हैं, कहीं यात्रा करते हैं, हिंदी बड़ी मतलब जो है स्पष्ट भाषा है सफर, आप वो उर्दू शब्द है, वैसे सफर जो है उर्दू शब्द है, लेकिन अंग्रेजी का जो सफर है सफर, वो समस्या है।
जी बिल्कुल, आराम से समझ आ जाती है। जी जी, वो समझने में थोड़ी दिक्कत होती है। जी
सफर का मतलब होता है आप किसी प्रॉब्लम को फेस करें, उसके साथ चले, तो उसका मतलब है सफर। तो वो कहीं ना कहीं उस उर्दू के शब्द से आप अंग्रेजी के शब्द पर चले जाएंगे, तो इससे बेहतर है अपने हिंदी पर टिके रहें।
जी
मार्ग में, यात्रा में आज के दिन आपको कष्ट हो सकता है, तो यात्रा करने से आप बचें। अब बात कर ली जाए अगर आपके पारिवारिक जीवन की, तो कहीं ना कहीं सिंह राशि के जातकों का आज का पारिवारिक दिन बेहतर रहने वाला है, परिवार की ओर से प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। अब बात की जाए अगर छठी राशि कन्या के बारे में, तो कन्या राशि के जो जातक हैं, कहीं ना कहीं आज के दिन उनको स्त्री से, उनकी पत्नी से, उनके जीवन साथी से उन्हें सुख की अनुभूति और सुख की प्राप्ति होने वाली है। व्यापार रोजगार भी आज के दिन बहुत अच्छा चलने वाला है और यात्रा से मैं बता दूं कहीं ना कहीं आपको लाभ जरूर होगा। बाकी बात करूं अगर मैं आपके परिवार की, तो कहीं ना कहीं आपके परिवार में भी आज के दिन कोई शुभ कार्य संपादित होता हुआ मुझे दिखाई देता है।
बिल्कुल, आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे तुला, वृश्चिक और धनु के बारे में। आचार्य जी।
जी, तुला राशि के जातकों को मैं बता दूं, कहीं ना कहीं आज के दिन उनके शत्रु जो हैं उन पर हावी होने वाले हैं। शत्रु तभी हावी होंगे, एक कहा जाता है अगर जंगल का शेर बूढ़ा हो जाए तो कहीं ना कहीं दूसरे जानवर शेर पर अपना प्रभाव बनाने लगते हैं। तो सिंह को चाहिए कि भले ही वो कितना कमजोर हो जाए, लेकिन बाहर संसार को कभी वो पता नहीं चलने देता है कि अंदर से उसमें कितनी कमजोरी आ गई है। वह जब तक अपने संतान को, अपने पुत्र को अपने सिंहासन पर बैठा नहीं देता है, तब तक किसी को अपने बारे में जानकारी नहीं होने देता है। और आज के दिन अगर आपने अपने रोग या अपनी शारीरिक समस्या या अपनी मानसिक समस्या का जिक्र समाज के सामने किया तो वह आपके शत्रुओं तक पहुंचेगी और आपके लिए कष्ट का कारण बन जाएगी। अब मैं अगर बात कर लूं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए, तो कहीं ना कहीं वृश्चिक राशि के जो जातक हैं आज के दिन उन्हें उनकी संतान से सुख की प्राप्ति होने वाली है, कुछ अच्छे लोगों से उनकी मुलाकात होने वाली है और यही कारण है कि आज के दिन वृश्चिक राशि के जातकों का दिन अच्छा व्यतीत होगा। लेकिन कहीं ना कहीं जल्दबाजी आज के दिन उन पर भारी पड़ सकती है। अगर कोई काम बहुत जल्दी में करने का आप प्रयास करेंगे तो निश्चित ही वह आपको नुकसान कर जाएगा। बात कर लूं अगर मैं नवी राशि धनु के बारे में, तो धनु राशि के जो जातक हैं आज के दिन उन्हें सुख तो प्राप्त होगा, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अपनों से ही आज के दिन उन्हें कष्ट की भी प्राप्ति हो जाएगी। और मुझे आज के दिन उनके साथ जो है वाहन आदि की दुर्घटना घटित होने के भी योग बनते हुए दिख रहे हैं, जो निश्चित ही उनके लिए अच्छी परिस्थितियां नहीं जान पड़ती हैं।
आखिरी तीन राशियां हमारी बची हुई हैं जो कि है मकर, कुंभ और मीन। जान लेते हैं।
जी बिल्कुल, मकर राशि के जातकों के बारे में बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों को मैं बता दूं, अगर आज के दिन आपका कहीं प्रेम प्रसंग बहुत समय से चल रहा है तो थोड़ा सा सावधानी बरतते हुए उस व्यक्ति से बात करें। कहीं ऐसा ना हो कि आज के दिन आपकी किसी बात पर क्रोधित होकर वह व्यक्ति आपको छोड़कर चला जाए और आपको वियोग का सामना करना पड़े। यह सिर्फ प्रेम संबंध की बातें नहीं है, आपके पारिवारिक जीवन की भी बातें हैं। लेकिन हाँ, सांसारिक जीवन और पारिवारिक जीवन जहां आपका परेशान हो सकता है, वहीं आज के दिन स्वास्थ्य में भी आपके लिए उतार चढ़ाव भरा दिन रहने वाला है। अगर एक समस्या छूटेगी तो दूसरी समस्या आपके साथ जुड़ सकती है। बात की जाए अगर अगली राशि कुंभ के बारे में, तो कुंभ राशि के जातकों को बता दूं, शारीरिक समस्या आज के दिन एक बड़ा कारण है जो आपके मन को व्यथित कर सकता है। लेकिन इससे अगर आप बाहर निकलेंगे तो आज के दिन आपको आपके परिवार की ओर से प्रसन्नता की प्राप्ति होगी, साथ ही आपका व्यापार रोजगार अच्छा चलेगा और आपको धन की भी प्राप्ति होगी। और अगर मैं कह दूं कि आप कितना भी मानसिक तौर पर दुखी हो, लेकिन आपको भी आज के दिन उस दुख से किसी को आहत नहीं करना है कि अब हम दुखी हैं, अब चलो हम तुम क्यों खुश हो, हम तुमको भी जो है अपना दुख बता देते हैं। प्रयास करिए अपना दुख किसी को शेयर मत करिए, थोड़ा सा उसे बचाइए आज के दिन, वरना वह आपके लिए नुकसान का कारण बन जाएगा। अब अगर बात की जाए अंतिम राशि मीन के बारे में, तो मीन राशि के जातकों को मैं बता दूं, कहीं ना कहीं उन्हें अनिच्छित तौर पर, उनकी इच्छा नहीं है, लेकिन उन्हें अपना घर छोड़कर जाना पड़ सकता है किसी कार्य के कारण, या अपने घर में आए हुए किसी नए मेहमान को छोड़कर जाना पड़ सकता है, या किसी ऐसे व्यक्ति को छोड़कर जाना पड़ सकता है जिससे उनका लगाव है, जिससे उनका प्रेम है। यह आज के दिन उनके लिए अच्छी स्थिति नहीं है। हाँ, एक और समस्या है जो है मन का भय, मन में भ्रम, यह उनको आज के दिन परेशान करेगा और साथ ही धन का खर्च भी निश्चित ही मीन राशि के जातकों के लिए समस्या का कारण बनने वाला है।
दर्शकों, राशिफल की बात हो गई है, अब हम आचार्य जी से जानेंगे आज के शुभ और अशुभ मुहूर्त के बारे में।
जी, आज के दिन का जो राहु काल और गुलिक काल है, अशुभ मुहूर्त राहु काल है चार बजकर पांच मिनट से पांच बजकर चौंतीस मिनट तक और गुलिक काल है दो बजकर चालीस मिनट से चार बजकर छह मिनट तक। वहीं आज का जो शुभ मुहूर्त है, अभिजीत मुहूर्त जिसे हम कहते हैं, प्रायः ही ग्यारह तैंतालीस से बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त में आप कोई भी शुभ कार्य कर सकते हैं।
आचार्य जी, आज का महा उपाय क्या है उन लोगों के लिए जिनके लिए आज कोई विशेष अवसर है?
देखिए, मैंने जैसा कि बताया कि कुछ लोग हैं जिनको आज के दिन उनके अपने ही कहीं ना कहीं कष्ट पहुंचाने वाले हैं, तो उनको चाहिए कि जिनके अपने उनके साथ कुछ धोखा कर सकते हैं या जिनके साथ समस्या हो सकती है, तो उनको आज के दिन जाकर भगवान शिव को शहद से स्नान कराना चाहिए। शहद पुष्टि करता है, कहा गया है मधु जो है भगवान शिव को चढ़ाने से आपकी पुष्टि होती है, ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा वर्णित है। तो आपको भगवान शिव को जाकर शहद चढ़ाना चाहिए जिससे आपकी पुष्टि हो, आपके परिवार की पुष्टि हो, आपके यहाँ कोई कमी ना हो, जिससे आपके अपने आप के साथ कोई छल प्रपंच या धोखा ना करे।
ना करें। जी बिल्कुल।
चलिए दर्शकों, आज के लिए Kal Chakra में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और बेहद खुश रहिए। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।